ईडी और सीबीआई जो है वो विपक्ष के ऊपर हमला क्यों करती है? क्या मोदी सरकार के अंदर कोई भी नेता भ्रष्टाचारी नहीं है?
नहीं, अगर कोई एक आदमी कोई साहूकार एक चोर है तो चोर अपराधी होगा तो चोर को पकड़ेगी पुलिस तो।
जी जी। सिलेंडर की आप महंगाई देख सकते हो, महंगाई किस प्रकार से दिन बाई दिन जो है बढ़ती जा रही है। जो सिलेंडर पहले 800 रुपए का मिलता था वो आज 1100 1150 रुपए का हो गया है।
जी बिल्कुल सही।
जी
तो हर चीज़ में हो रहा है। तो पहले तनख्वाह गिनती की मिलती थी, अब तनख्वाह भी कर्मचारियों को सबको लोगों को तनख्वाह मिल गई है। आज से 20 साल पहले 5 रुपये पंचर लगता था, आज उसकी मजदूरी बढ़ गई, 50 रुपये पंचर लग रहा है।
जी जी।
50 रुपये में मजदूर लावणी करने जाता था, आज 500 रुपये में जा रहा है।
मोदी की गारंटी जो है वो सिर्फ झूठी गारंटी है, जुमलों की सरकार है, ये जो है विपक्ष का बड़ा आरोप है मोदी सरकार के ऊपर।
नहीं, विपक्ष का तो काम होता है आरोप लगाने का, लेकिन मोदी जी ने जो पिछले 10 साल में आप देख रहे हो देश की जो भाई सुरक्षा का मामला है, पाकिस्तान आए दिन जो कांग्रेस का राज था, आए दिन सैनिकों को सिर काट के ले जाता था, आए दिन बॉर्डर पर हमले होते थे, आप उसमें देख रहे हैं।
तो जी जी
विदेशों में हमारी साख बढ़ी है, देश की इकोनॉमी देश की बढ़ी है, जीडीपी देश की ग्रोथ बढ़ी है, तो बहुत अच्छा काम हो रहा है।
जी
लोकसभा क्षेत्र में ही Alwar में सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ।
जी
सब लोगों ने इस Alwar के विकास के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी आदरणीय भूपेंद्र जी के लिए मन बना लिया है और बहुत अच्छे मार्जिन वोटों से चुनाव जीत रहे हैं।
जी जी। विपक्ष कई तरह के हमले मोदी सरकार के ऊपर कर रहा है कि मोदी सरकार के अंदर जो है 2014 के बाद सबसे ज़्यादा बेरोजगारी देखी जा रही है, तो इस चीज़ को आप कैसे देखते हो?
नहीं, सभी क्षेत्रों में जहां आवश्यकता है रोजगार निकल रहे हैं, बेरोजगारी कोई नहीं है, सबको रोजगार मिल रहा है, सब विभागों में भर्तियां निकल रही हैं।
अग्निवीर जैसी सेनाओं के अंदर अग्निवीर जैसी स्कीम लगाकर उनके मुद्दे खत्म कर दिए, लोगों को बेरोजगार कर दिया। तो
अग्निवीर तो बहुत अच्छी योजना है कि भाई 4 साल आप जिस समय बेरोजगारी में इधर उधर घूमते हो उस समय आपको ट्रेनिंग मिल जाएगी, उस समय आपको तनख्वाह मिल जाएगी और अनुभव मिल जाएगा, तो आके कहीं भी किसी भी क्षेत्र में काम करोगे, अर्धसैनिक बलों में जाओगे या किसी इंडस्ट्री में जाओगे तो आपको रोजगार मिलेगा, अच्छा अवसर मिलेगा।
जी केजरीवाल जैसे नेता को भ्रष्टाचार के केस के अंदर जो है अभी चुनाव के समय मोदी सरकार ने बंद कर दिया और लोग बागों का कहना है कि भाई तानाशाही पूरी प्रकार से सरकार कर रही है, तो इस चीज़ के ऊपर कैसे देखते हो आप?
नहीं, तानाशाही नहीं, अपराधी को सजा मिले ये तो भारत का संविधान कहता है।
जी भाई, मोदी सरकार वॉशिंग मशीन हो गई एक प्रकार से, विपक्ष के जितने भी नेता हैं उनको अपनी पार्टी में शामिल करती है और उनके ऊपर ईडी सीबीआई के जितने भी केस चल रहे हैं या पहले के जो भी केस चल रहे हैं उनको साफ कर देती है, तो इन मुद्दों को कैसे देखते हो
ऐसा कुछ नहीं है, सब पार्टियों दलों में बड़े दल हैं, आते रहते हैं चले जाते हैं सभी पार्टियों में, तो कोई सम्मान से आ रहा है तो स्वागत है पार्टी में, ये तो बहुत बड़ा दल है।
भाई? ईडी और सीबीआई जो है वो विपक्ष के ऊपर हमला क्यों करती है? क्या मोदी सरकार के अंदर कोई भी नेता भ्रष्टाचारी नहीं है?
नहीं, अगर कोई एक आदमी कोई साहूकार एक चोर है तो चोर अपराधी होगा तो चोर को पकड़ेगी पुलिस तो।
जी जी। भाई राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि भाई मैं Cylinder की आप महंगाई देख सकते हो, महंगाई किस प्रकार से दिन बाई दिन जो है बढ़ती जा रही है। जो सिलेंडर पहले 800 रुपये का मिलता था वो आज 1100 1150 रुपये का हो गया है।
जी बिल्कुल सही है।
जी
तो हर चीज़ में हो रहा है। तो पहले तनख्वाह गिनती की मिलती थी, अब तनख्वाह भी कर्मचारियों को, सबको, लोगों को तनख्वाह भी मिल गई है। आज से 20 साल पहले 5 रुपये पंचर लगता था, आज उसकी मजदूरी बढ़ गई, 50 रुपये पंचर लग रहा है।
जी जी
50 रुपये में मजदूर लावणी करने जाता था, आज 500 रुपये में जा रहा है। तो सब चीज़ में आमद बढ़ रही, तो उसके हिसाब से औसतन उस
जी। मोदी की गारंटी जो है वो सिर्फ झूठी गारंटी है, जुमलों की सरकार है, ये जो है विपक्ष का बड़ा आरोप है मोदी सरकार के ऊपर।
नहीं, विपक्ष का तो काम होता है आरोप लगाने का, लेकिन मोदी जी ने जो पिछले 10 साल में आप देख रहे हो, देश की जो भाई सुरक्षा का मामला है, पाकिस्तान आए दिन जो कांग्रेस का राज था, आए दिन सैनिकों के सिर काट के ले जाता था, आए दिन बॉर्डर पर हमले होते थे, आप उसमें देख रहे हैं।
तो जी
विदेशों में हमारी साख बढ़ी है, देश की इकोनॉमी की देश की बढ़ी है, जीडीपी देश की ग्रोथ बढ़ी है, तो बहुत अच्छा काम हो रहा है।
जी जी। मोदी सरकार पूरी तरीके से तानाशाही कर रहा है, विपक्ष को हर प्रकार से दबाने की कोशिश कर रहा है, तो इस चीज के ऊपर आपका क्या कहना है?
नहीं, कहाँ दब रहा है? लोकतंत्र है, चुनाव हो रहे हैं, जो जिसको वोट देना चाहता है उसके लिए कौन रोक रहा है?
भाई चुनाव
लेकिन जनता तो उसको देगी ना वोट, जो जनता को अच्छा लगेगा, जनता के विकास कार्य को देखेगा, जनता के मुद्दों को देखेगा।
के अंदर ईवीएम के अंदर भी घपलेबाजी की बात जो है विपक्ष के द्वारा उठाई गई है, तो इस मामले
नहीं, विपक्ष को तो विपक्ष जहाँ जीतता है वहाँ तो ईवीएम सही हो जाती है, और जनता उनको नकार देती है तो ईवीएम दोष बताते हैं।
जी जी। दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा यह है कि भाई राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि अगर मोदी सरकार जितने भी किसान हैं उनको एमएसपी क्यों नहीं दे रही, इस चीज़ के ऊपर उनका बड़ा सवाल है। और उन्होंने ये भी कहा था कि मैं 2022 तक जो है किसानों की आय जो है दुगनी कर दूंगा, तो इस चीज़ के ऊपर आप क्या?
बिल्कुल आय दुगनी हो गई।
जी
2014 में गेहूं का भाव था 1470 रुपये क्विंटल, आज गेहूं का भाव 2350 रुपये क्विंटल तय कर दिया। सरसों उस समय बिकती 3000, आज बिक रही 5000 से 5200, 5300, 5500।
जी।
भाव तो बढ़ रहे हैं।
दूसरा सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि भाई दूसरे किसी भी आदमी की सुनवाई नहीं है। एक प्रकार से जैसे पिछले कुछ दिनों में आपने देखा होगा कि भाई देश के अंदर जितने भी खिलाड़ी थे उनका मुद्दा भी आपके सामने आया होगा, इलेक्ट्रिक बॉन्ड का जो मुद्दा है वो भी आपके सामने आया होगा, तो इनको आप कैसे देखते हो कि भाई इलेक्ट्रिक बॉन्ड से जो है मोदी सरकार सिर्फ चंदा दो धंधा लो इस नीति के ऊपर काम कर रही है और अपने जो बिजनेसमैन साथी है सिर्फ उनका साथ दे रही है, तो इसे आप कैसे देखते
चंदा वंदा तो जिस दिन से इस लोकतंत्र भारत में स्थापित हुआ है, तो अब 70 वर्ष कांग्रेस ने भी राज किया है, तो चंदा तो कांग्रेस पार्टी, सभी पार्टी चंदा तो लेती है और अपनी स्वेच्छा से कोई चंदा देता है, सहयोग करता है, तो उसका स्वागत है हर पार्टी में, हर दल में।
हैं? जी जी जी।
वो तो कांग्रेस आ जाएगी तो कल को कांग्रेस भी लेगी चंदा, तो कांग्रेस कोई मना करेगी?
हाँ, चंदा तो ले रही सभी भाई का। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शुभकामना एडवांस में।
वैसे तो बहुत।
Alwar लोकसभा से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी भारी बहुमत से जीत रहे हैं और पूरे प्रदेश में अब तीसरी बार 25 में से 25 सीटें आ रही है। इस बात के लिए आपको अग्रिम शुभकामनाएं देते हैं, बधाई देते हैं।
ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।